हम लोग शुरू करेंगे अपनी क्लास। आज हम लोगों को करनी है पर्यायवाची, ठीक है। पर्यायवाची का दूसरा सेट आज हम लोग करने वाले हैं। हम लोगों ने इससे पहले सेट नंबर वन कर लिया था, तो, तो आज हम लोग पर्यायवाची का दूसरा सेट करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला शब्द हमारे पास दिया हुआ है पुत्र। पहला शब्द है हमारे पास पुत्र। पुत्र का पर्यायवाची होगा अंगज, अपत्य, आत्मज, कुमार, तन्य, तनुज, नंदन, बालक, बेटा, लड़का, लाल, वत्स, सुत। अब देखो हम किस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं कुछ शब्दों को। जैसे अंगज शब्द है, अब अंग प्लस ज से मिलकर बना है। अंग मतलब शरीर, ज मतलब उत्पन्न, जो शरीर से उत्पन्न है अंगज, ठीक है। वही जैसे शब्द है आत्म और ज, यानी आत्मज जब हम कहते हैं तो आत्म, आत्म मतलब आत्मा जो शरीर आ, हमारी आत्मा का हिस्सा है, ठीक है, आत्मा से जन्मा है, तो इस तरह से पुत्र का पर्यायवाची बन जाता है। तो अंगज, आ, अंगज अपत्य पुत्र के लिए आता है। आत्मज कुमार, कुमार पुत्र के लिए प्रयोग करते हैं हम। तन्य, तनुज, नंदन, बालक, बेटा, ये सारे शब्द जो हैं ये पुत्र के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। आसान है, इसमें कोई भी ऐसा नहीं है जो आप नहीं समझ पाओगे। अगला शब्द है हमारा गंगा। गंगा का पर्यायवाची देखेंगे तो जहानवी शब्द है, जहानवी, त्रिपथगा, भागीरथी, मंदाकिनी, विष्णुपदी, देवनदी, देवापगा, सुरसरिता, सुरसरी, सुरसरिता, सुर तरंगिणी, ठीक है, स्वर्ग तरंगिणी और स्वर्गापगा। अब देखो इनको याद कर लीजिए, यही के यही आपको याद कर लेना है, कुछ भी ऐसा नहीं कि बाद में रटेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम शब्द जहानवी को। जहानवी शब्द जो है ये कैसे बना है, तो कहा जाता है कि जब गंगा पृथ्वी लोक पर उतरी थी तो जह्नु ऋषि के आश्रम से जब होकर गुजरी, तो अब क्योंकि उनका शुरुआत में जो वेग था वो बहुत ज़्यादा प्रचंड था, जिस वजह से उनके आश्रम में बहुत सारा नुकसान हो गया, तो इस वजह से गुस्सा होकर जो जह्नु ऋषि थे उन्होंने गंगा को अपने कंठ में रख लिया। तो कहा जाता है कि फिर बाद में भगीरथ ने प्रार्थना की, तब उसके बाद उन्होंने वहां से उसे छोड़ा, मुक्त किया। तो वहां से जब वो जह्नु ऋषि के आश्रम से गुजरती हैं तो उसके बाद से वहां पर उनका नाम जो है वो जहानवी पड़ गया। अब कहानी में कितनी सच्चाई है ये तो ईश्वर जानता है, लेकिन हमें ये नाम याद रहेगा कि जहानवी गंगा को कहा जाता है किसके नाम पर, जह्नु ऋषि के, जह्नु ऋषि के नाम पर जहानवी कहा गया है, ठीक है।
फिर त्रिपथगा दिया है। त्रिपथगा यानी तीन पथों में, तीन पथ से होकर गुजरने वाली या तीन पथ से बट जाने वाली। तो जैसे कहा जाता है कि हरिद्वार से जब गंगा गुजरती है तो तीन धाराओं में बट जाती है और फिर आगे जाके मिल जाती है, तो इसलिए त्रिपथगा यानी जिसके तीन पथ हैं, तो इस तरह से त्रिपथगा इसको कहा गया है। भागीरथी कहा जाता है क्योंकि भगीरथ के ही तप से ये गंगा पृथ्वी लोक पे अवतरित हुई थी। तो भगीरथ के तप से गंगा पृथ्वी लोक पर आती हैं, तो इस कारण से उनका नाम भागीरथी पड़ जाता है। शब्द आता है मंदाकिनी। तो मंदाकिनी कहते हैं जैसे गंगा बहती है और एक जब समुद्र में मिलने के नज़दीक में होती है तो वहाँ पर इनका वेग जो है वो धीमा पड़ जाता है, धीमी गति में आ जाता है, तो वहाँ से इनका नाम जो है वो मंदाकिनी हो जाता है। तो वहाँ पे हम मंदाकिनी नाम से जानते हैं। मंदाकिनी मतलब मंद गति से चलने वाली हम ये कह सकते हैं। आगे शब्द दिया हुआ है विष्णुपदी। विष्णुपदी मतलब जब गंगा पृथ्वीलोक पे आने से पहले विष्णु के चरणों में निवास करती थी, तो इसलिए इनका नाम विष्णुपदी पड़ा है, ठीक है। फिर दिया है देव नदी, यानी जो गंगा थी वो देवताओं की नदी थी, तो देवताओं की नदी होने के कारण अब देवता के पर्यायवाची में, यानी जितने भी देवता के पर्यायवाची हैं, देवता के पर्यायवाची में नदी के पर्यायवाची मिला देने से गंगा का पर्यायवाची बन जाता है। जैसे देव नदी, ठीक है, तो नदी कहते ही है नदी को, देव मतलब देवता। फिर देवापगा, तो देवापगा मतलब देव प्लस आपगा से बना है। आपगा किसका पर्यायवाची है? नदी का पर्यायवाची है, ठीक है, तो देवों की नदी। फिर सुर तरंगिणी, तरंगिणी किसका पर्यायवाची? नदी का। सुर माने देवता, तो देवताओं की नदी, तो सुर तरंगिणी। फिर किसका पर्यायवाची हो गया? गंगा का पर्यायवाची हो गया। फिर दिया है सुर सरी, तो सुर सरी, सरी माने भी क्या है? सरी माने नदी होता है, ठीक है। सुर माने देवता, तो देवताओं की नदी, फिर से गंगा हो गया। सुर सरिता, सरिता का मतलब भी क्या होता है? नदी होता है। अब इसके अलावा कोई और नाम भी आ जाए देव देवता का हो के, ठीक है, मान लो अमर सरी कह दिया, अमर सरी, अमर देवताओं को कहते हैं सरी माने नदी, तो फिर क्या हो गया? गंगा का पर्यायवाची बन गया। इस तरह से अलग से भी आ सकते हैं, तो आप इसके पॉइंट को अगर याद रखेंगे तो आप आराम से पहचान लेंगे, ठीक है। फिर आता है शब्द स्वर्ग तरंगिणी, यानी देवताओं के साथ साथ यदि स्वर्ग के पर्यायवाची में नदी का पर्यायवाची मिला देते हैं तो भी गंगा का पर्यायवाची बन जाता है। स्वर्ग तरंगिणी मतलब स्वर्ग की नदी, ठीक है। स्वर्गापगा तो स्वर्ग की आपगा मतलब स्वर्ग की नदी। तो इस तरह से यहाँ पर हमें गंगा के पर्यायवाची याद करने को मिलते हैं।
अब बस इतने ही नहीं है गंगा के पर्यायवाची, इसके अलावा और भी हो सकते हैं, ठीक है। तो जो और भी दिए हुए हैं तो वो भी हम कैसे याद करेंगे, इसी तरह से बनेंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा कि प्राय देव, स्वर्ग और सुर। देव और स्वर्ग मतलब देव यानी देवता और स्वर्ग के पर्यायवाची में यानी नदी का पर्यायवाची अगर हम जोड़ देते हैं तो हमें किसका पर्यायवाची मिल जाता है, हमें मिल जाता है गंगा का पर्यायवाची, ठीक है। अब आगे इसी चीज को यानी जो आपने पढ़ा इसी चीज को याद रखने के लिए यहीं पर हमने नदी का पर्यायवाची दिया है कि ताकि गंगा के साथ साथ आप नदी का पर्यायवाची भी याद कर लें और वो भी महत्वपूर्ण है। तो हम देखते हैं नदी का पर्यायवाची कौन कौन सा होता है। एक तो नदी कहते ही हैं, सरिता, सरिता कहते हैं, आपगा कहते हैं, ठीक है, कल्लोलिनी कहते हैं, कल्लोलिनी शब्द हो जाएगा नदी का पर्यायवाची। तटनी जिसके तट होते हैं, किनारे होते हैं, ठीक है, तटी नदी का पर्यायवाची आ जाता है। तरंगिणी, ठीक है, नदी के लिए कहते हैं। दरिया, दरिया भी नदी के लिए कहते हैं, ठीक है, उर्दू शब्द में आ जाएगा। फिर इसके बाद आता है हमारा निम्नगा, निम्नगा हमारा क्या हो गया, ये हमारा नदी का पर्यायवाची हो गया। पयस्विनी, पया मतलब पानी, स्विनी मतलब स्वामिनी, जो पानी की स्वामिनी है अर्थात नदी हो गया, ठीक है। उसी तरह से प्रवाहिनी, प्रवाहिनी नदी का पर्यायवाची हो जाता है। शैवालिनी यानी शैवाल को रखने वाली है, पानी है, पानी में शैवाल तो उत्पन्न होते हैं तो शैवालिनी भी हो जाता है नदी का पर्यायवाची। और सलीला, सलिल माने होता है पानी और सलीला मतलब पानी वाली, तो सलीला भी क्या हो गया, नदी का पर्यायवाची हो गया। तो इस तरह से हमें यहाँ पर नदी के पर्यायवाची देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब आता है, अब इसी तरह से जैसे मान लो हम एक शब्द देते हैं रिवर, अगर रिवर आ गया तो ये अंग्रेजी भाषा का शब्द है, लेकिन यह भी नदी का क्या होता है, पर्यायवाची हो जाता है। अब पर्यायवाची होने का मतलब ये नहीं है कि वो दूसरी भाषा का नहीं हो सकता, तो पर्यायवाची बनते भी ऐसे ही है, अलग-अलग बोली अलग-अलग भाषाओं में उस वस्तु के लिए, उस चीज के लिए हम जो भी बोलते हैं वो उन सबको एक जगह रखने पर ही वो पर्यायवाची बनते हैं। तो अब क्योंकि हमारी हिंदी भाषा में अंग्रेजी भाषा के बहुत सारे शब्द सम्मिलित हो गए हैं, यानी हमारे शब्दकोश में आधे से ज़्यादा शब्द जो हैं वो हमारे किसके सम्मिलित हो गए हैं, अंग्रेजी के। तो अब ये ध्यान रखिएगा कि अंग्रेजी के शब्दों को देवनागरी लिपि में लिखकर उनके पर्यायवाची भी बनाए जा सकते हैं। अब जैसे नदी का पर्यायवाची रिवर हो गया तो रिवर जो है वो नदी का पर्यायवाची बन सकता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। लेकिन वो लिखा किसमें आएगा, देवनागरी लिपि में लिखा आएगा, ठीक है। अब आते हैं, बात करते हैं अगले पॉइंट की। अगला पॉइंट है हमारा कामदेव।
कामदेव का पर्यायवाची अलग अलग तरीके से बना सकते हैं। अनंग अनंग, कंदर्प, मदन, मनोज, मनमथ, मार, स्मर, काम, मनसिज, कुसुम बाण, कुसुम सर, पुष्प धनवा, पुष्प सर, मीन केतन, मकर ध्वज, झसकेतु, रतिकांत, रतिनाथ, रतिपति, बसंत सखा, बसंत बंधु। अब यहाँ पर आपने ये नाम देखे, अब इनको याद कर लीजिए, ठीक है। जैसे हम देखते हैं शब्द है अनंग। अनंग शब्द बना है अन प्लस अंग से, ठीक है। किससे बना है? अन प्लस अंग से, अनंग। अब अन माने नहीं, अंग माने शरीर, जिसके पास शरीर नहीं है तो वो क्या है? कामदेव का नाम दिया। अब जब कामदेव को भस्म कर दिया था भगवान शिव ने, तो उसके बाद कामदेव को आ, का जो नाम पड़ा था वो अनंग पड़ा था। फिर इसी तरह से इनका नाम जो है विदेह पड़ता है। विदेह, वी माने नहीं, यहाँ पे आ जाता है देह मतलब जिसके पास शरीर, तो जिसके पास शरीर नहीं है तो विदेह वो क्या हो गया, ये भी कामदेव का पर्यायवाची हो जाता है, ठीक है। इसी तरह से शब्द शब्द दिया है कंदर्प, तो कंदर्प शब्द हम याद रखेंगे। फिर आता है शब्द इसका मदन, ठीक है। मदन कामदेव को कहते हैं। मनोज, मनोज हम कह सकते हैं मन में जन्म लेने वाला। जैसे शब्द ये बना है ना, मनोज शब्द को देखेंगे तो ये किससे बना है, इसमें विसर्ग संधि, मनः प्लस ज, ठीक है। तो इसमें बना यानी मन में जन्म लेने वाला। काम, कामदेव क्या है? काम जो हमारे मन में प्रेम की भावना उत्पन्न होती है, कामदेव से ही तो होती है, तो मनोज, ठीक है। ऐसे ही शब्द आ गया मन मत, तो मन को मथने वाला, ठीक है। मार, स्मर, इसी तरह से शब्द बन जाता है काम। तो ये मन मत, मार, स्मर, काम, मनसिज, कुसुम बाण, कुसुम सर। अब देखो यहाँ पे जो शब्द दिया है कुसुम बाण और कुसुम सर, अगर हम फूल के पर्यायवाची में बाण का पर्यायवाची अगर मिला देते हैं तो कामदेव के पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे फूल का पर्यायवाची में बाण यानी तीर का पर्यायवाची मिला हुआ है, कुसुम हो गया, सर माने बाण हो गया, पुष्प फूल का पर्यायवाची, धनवा माने बाण, पुष्प धनवा, यानी जिसके पास फूलों के बाण हैं वो कौन है, वो कामदेव है, ठीक है। फिर शब्द आता है हमारा पुष्प सर। अब इसी तरह से पुष्प सर बनाए, सर माने भी बाण होता है। फिर आगे दिया मीन केतन। अब मीन माने मछली, केतन माने ध्वज। अगर हम मछली के पर्यायवाची में ध्वज का पर्यायवाची मिला देते हैं तो कामदेव के पर्यायवाची बन जाते हैं। तो मीन केतन और मकर ध्वज, मकर मछली का पर्यायवाची है, ध्वज मतलब झंडा, तिरंगा, ठीक है, मतलब झंडा ध्वज के लिए आता है, ठीक है।
झस केतु, झस मछली का पर्यायवाची हो गया, केतु ध्वज यानी झंडे का पर्यायवाची हो गया, ठीक है। तो इस तरह से शब्द बने। अब इसके अलावा और भी बन सकता है, ठीक है। मछली, मान लो मछली केतु कह दिया जाए अगर किसी शब्द में, तो मछली केतु भी हो जाएगा, क्योंकि जिसका ध्वज जो है वो क्या है, मछली का है, ठीक है। इसी तरह से रति कांत, अब रति के पर्यायवाची में अगर पति के पर्यायवाची मिला दिए जाएं तो कामदेव का पर्यायवाची बन जाएगा। अब रति कौन है, कामदेव की पत्नी है, तो रति के साथ पति का पर्यायवाची, जैसे रति कांत, कांत माने पति होता है, ठीक है, तो रति का कांत यानी रति का पति, रति नाथ, नाथ का मतलब क्या हो जाएगा, पति से हो जाएगा, ठीक है, तो रति नाथ हो गया। अब इसी तरह से शब्द है हमारा यहाँ पर रति पति, फिर ये शब्द आ गया रति का पति यानी कामदेव। शब्द यह है बसंत सखा, बसंत ऋतु के पर्यायवाची में यदि मित्र का पर्यायवाची जोड़ दिया जाएगा तो शब्द हमारा बसंत सखा यानी किसका बन जाएगा पर्यायवाची, कामदेव का। तो यहाँ पर जैसे बसंत बंधु यानी बसंत बंधु, बंधु मित्र का पर्यायवाची होता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें कामदेव के पर्यायवाची बनाने के कई सारी चीजें मिल जाती हैं। मतलब हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर हम फूल के पर्यायवाची में बाण का पर्यायवाची मिला दें तो हमें कामदेव का पर्यायवाची मिल जाएगा। फिर हम देखते हैं कि यदि हम मछली के पर्यायवाची में अगर ध्वज का पर्यायवाची मिला दें तो हमें कामदेव का पर्यायवाची मिल जाएगा। फिर हम देखते हैं कि यदि हम रति के पर्यायवाची में पति का पर्यायवाची मिला दें तो भी हमें कामदेव का पर्यायवाची मिल जाएगा। और उसी तरीके से अगर हम बसंत के पर्यायवाची में अगर मित्र का पर्यायवाची मिला दें तो भी हमें कामदेव का पर्यायवाची मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से कामदेव के पर्यायवाची हो जाते हैं। अब कामदेव के पर्यायवाची को याद रखने में मदद करने वाले जो हमारे शब्द हैं तो वो भी हम यहाँ देख लेते हैं। जैसे पहले आ गया फूल, तो फूल के पर्यायवाची देख लेते हैं, जैसे पुष्प, सुमन, कुसुम, प्रसून, मंजरी, पुरुहुत, गुल, लतांत। अब यहाँ पर ध्यान रखिए, मैं कुछ शब्दों को ना राउंड कर दूंगी तो उनको आपको ना याद रखना है बिल्कुल एकदम से कि आपकी परीक्षा में कभी भी मिल सकते हैं। शब्द है एक प्रसून और शब्द है मंजरी, शब्द है पुहूत, ठीक है। ये शब्द आपके ऐसे हैं जिसे वो परीक्षक कभी भी पूछ सकता है। इनमें से आपको पुष्प, सुमन और कुसुम, ये तीन तो आपको याद हैं, आपको पता ही है पहले से।
इन तीनों के साथ साथ आपके प्रसून, मंजरी और पुरुहुत ये आपको विकल्प में मिल जाते हैं, ठीक है। ये ऐसे पर्यायवाची हैं जो इतनी आसानी से याद नहीं होते, लेकिन अगर आ जाते हैं तो हमारे लिए सरदर्दी पैदा करते हैं। तो ये सिर्फ इसलिए नहीं याद करना आपको कि आपकी परीक्षा में ये पूछा जाएगा डायरेक्ट, विकल्प वाले पॉइंट भी आपको याद होने चाहिए। अगर ये विकल्प में रख कर दे दिया तो अगर आपको पता चल गया कि प्रसून का मतलब फूल होता है तो बाकी और को छांटना आसान हो जाता है, ठीक है। इसके बाद जो शब्द दिया है बाण, धनवा, सर, तोमर, विशिख, इशु या शायक, ये बाण के पर्यायवाची हैं। कोई सा भी शब्द इनमें से कोई सा भी शब्द ऐसा नहीं है जो छोड़ा जा सके। सारे शब्दों को आपको याद रखना है क्योंकि परीक्षा में इनमें से कोई सा भी पूछा जा सकता है, अलग से पूछा जाता है। ये नहीं कि सिर्फ कामदेव के पर्यायवाची के लिए आप इसे कर रहे हैं, आपको अलग से भी पूछा जाता है, ठीक है। शब्द है हमारा मछली। मछली में हम देखेंगे मछली का पर्यायवाची मीन, मकर, झस, मत्स्य, जलतोरी और सफरी। तो सफरी को सफरी और सफरी दोनों तरीके से लिखा जाता है। अब यहाँ पे शब्दों का परिवर्तन शुरू हो गया तो अलग-अलग चीजें मिलती हैं। तो यहाँ पे यानी मछली के पर्यायवाची जो हैं हमारे सामने, ये भी हमारे लिए क्या है, अति महत्वपूर्ण है। तो हम इन्हें भी इस तरह से याद करेंगे। तो जो अब हमें पर्यायवाची में यहाँ पर हमने जितने भी शब्द देखे इनको आपको अच्छी तरह से याद करना है। इतने ही एक दिन के लिए इतने शब्द अगर आपने याद कर लिए तो पर्याप्त हैं। अब यहाँ पर देखिए आज आपने क्या-क्या याद किया, तो हम वापस से सबको एक बार दोहराते चलेंगे। मेरे साथ अब दोहराइए, तेज तेज बोलना है आप लोगों को, बोलिए मेरे साथ। मछली, मीन, मकर, झस, मत्स्य, जलतुरी, सफरी, ठीक है। फिर बाण का पर्यायवाची देखेंगे, बाण, धनवा, सर, तोमर, विशिक, इशु, शायक। फिर इसके बाद फूल का पर्यायवाची देखेंगे, फूल, पुष्प, सुमन, कुसुम, प्रसून, मंजरी, पुरुहुत, गुल, लतांत, ये फूल के पर्यायवाची हो गए, ठीक है। फिर हम देखेंगे कामदेव का पर्यायवाची। कामदेव का कामदेव, अनंग, कंदर्प, मदन, मनोज, मन्मथ, मार, स्मर, काम, मनसिज, कुसुम बाण, कुसुमसर, पुष्प धनवा, पुष्पसर, मीन केतन, मकर ध्वज, झस केतु, रतिकांत, रतिनाथ, रतिपति, बसंत सखा, बसंत बंधु, ये सब क्या हो गए हमारे कामदेव के पर्यायवाची हो गए। फिर अब नदी का पर्यायवाची देखेंगे, नदी, सरिता, आपगा, कल्लोलिनी, तटनी, तटी, तरंगिणी, दरिया, निम्नगा, पयस्विनी, प्रवाहिनी, सैवालिनी, सलिला, ये सब किसके पर्यायवाची हो गए? नदी के पर्यायवाची हो गए। फिर हम बात करते हैं ये गंगा की। गंगा, जहानवी, त्रिपथगा, भागीरथी, मंदाकिनी, विष्णुपदी, देवनदी, देवापगा, सुर तरंगिणी, सुरसरी, सुरसरिता, स्वर, स्वर्ग तरंगिणी, स्वर्गापगा। पुत्र का अब पर्यायवाची देखेंगे। अंगज, अपत्य, आत्मज, कुमार, तन्य, तनुज, नंदन, बालक, बेटा, लड़का, लाल, वत्स, सुत। तो ये सब पर्यायवाची आज हमने देखे। तो इसी तरह से आप लोग पर्यायवाची को करते रहिए, याद करते रहिए, ठीक है। बहुत जल्द ही मैं आप सभी लोगों के लिए शब्दावली की नई बुक लेकर आने वाली हूँ। आपकी शब्दावली की जो नई बुक है वो अपडेट हो गई है, तो अब नई बुक में ऐसा क्या है मैं आप लोगों को जल्दी से बताऊंगी। और फिर हम अभी तो ये हम पुरानी बुक का ही पढ़ रहे थे सेट, फिर हम नई बुक का शुरुआत करेंगे। जो नई बुक में मैंने कुछ अलग लिया है, कुछ चीज़ें इस तरह की दी हैं कि आप लोगों को याद करना आसान हो जाएगा। अब उसमें ऐसा क्या खास है ये तो मैं आपको शब्दावली की बुक का परिचय देते हुए ही बताऊंगी, ठीक है। चलो तो आज के लिए इतना ही करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, ठीक है।